महु मेर अभिवार को करणी सीना दुवारा स्थाने दस्षहरा मैदान में महु आयोचन क्या क्या जिसमें इंदौर जुला ध्यक्ष रिशे राजस सोधिया ने सभा को संभोधित करते हुए कहा कि करणी सीना किसी भी राज्ट्रेतिक दलों का विरोध नहीं करता बलकि अपन सीटी एक्ट में संशोधन करने की मांग को लेकर पूरे महु तहसिल के सभी समाजनों को एकत्रित कर यहां आयोचन किया जा रहा है इसके शिरवात हो चुकी है और पूरे प्रदेश में यहां लड़ाई दमदारी के साथ जारी रहेगी उन्होंने कहा कि ग्यात हो कि 8 जनवरी 2023 को मद्रदेश की रास्थानी फोपाल में कड़नी सीना का जनांदुलन होगा और विधानसपा का कड़नी सीना की समाज जनु द्वारा 50 लाख लोगों के साथ मिलकर किया चाएगा कड़नी समाज का देश है कि हर हाल में आर्थे का अधार आरक्षन और एक्ट्रोसीटी एक्ट में संसोचन करवाना है कारिक्रम के मुख्य अधिति के तौर पर प्रदीश अधिक्ष ठाकुर जीवन सिंग थे और सभा की बाद शहर में हजारों की संख्या में शामिल होकर रेली का आयुचिन क्या क्या रेली का जगे जगे पुश्प वर्षा कर सुवागत भी क्या गया और कारिक्रम के दुरान भारी संख्या में महिलाएं वबरुश सहित शामिल हुए हैं जहां पांडाल भरा हुआ था साथी समाज को एक करनी के दिशा में लोगों किसी अपील की गई है कि इसी तरह सबसे बड़े लाखों की संख्या में राजपुत समाज की करनी सीना के लोग जनवरी में फुपाल में कद्रित होकर विधान सभा का खिराव करेंगे ग्लोबल इंजिया टीवी के लिए महु सी शाम खांदिकर की रिपोर्ट इसी राजपुत करनी सेना के दिशा में इट्रो सिटी एक्ट में संसोधन और आर्थिक अरदार पर अरक्षन के लिए एक जन आंदोलन किया जा रहा है इस अंदोलन की महु से मतलब महु से एक उकार भर्रा कारिक्रम आठ जनवरी को बोपाल में हम एक विधान सभा घेराव करेंगे उसके लिए आज महु से ये कारिक्रम किया जा रहा है ए भर कहां कहां से करनी से ना। हमारे इंदोलन जिला की फूरी टीम आ लुस इंदोलन में जितने भी हमारे आसपास इम्रोल राउं पितमपूर लेपालपूर र्जग माइविय से ना की ना फिरूंत श्यक्तर है जो और आप तरी को जो वीधान सभा घेराव करेंगे पचास लाग लोग का टर्गेट के साथ में हम विदान सवा गिराव करते हैं अपका नाव कोंदन सिंग पटेल